एक बहुत बड़ी अपडेट आ रही है बच्चों उन लोगों के लिए जिन्होंने इस साल क्लास टेंथ बोर्ड के एग्जाम्स दिए थे और स्पेशली उन बच्चों के लिए जिन्होंने बेसिक मैथमेटिक्स लिया था। ध्यान से सुनना क्या इंफॉर्मेशन है। जैसे ही आप cbse की वेबसाइट पर जाओगे, मेन वेबसाइट पे क्लिक करोगे, आपको पहला लिंक दिखेगा। ये लिंक क्या कह रहा है एक बार मैं आप लोगों को पढ़ के बता देता हूं। तो लिंक हमारा कह रहा है permission to offer mathematics 041 in class 11 to the students who offered mathematics basics in class 10th। जैसे कि आपको पता है, आप लोगों को दो ऑप्शन दिए जाते हैं क्लास टेंथ में, बेसिक मैथमेटिक्स लेने का और स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स लेने का। अगर आप स्टैंडर्ड मैथमेटिक्स लेते हो तो आप हायर क्लास में मैथ्स को परस्यू कर सकते हो, यानी पीसीएम को परस्यू कर सकते हो। वहीं पे ही बेसिक मैथमेटिक्स वो लेते थे बच्चे जिनको आगे मैथ्स नहीं पढ़नी होती थी, जिनको इंटरेस्ट नहीं होता था। लेकिन कभी-कभार बच्चे टेंथ क्लास में पढ़ते पढ़ते, बेसिक मैथमेटिक्स में पढ़ते पढ़ते मैथ्स में इंटरेस्ट डेवलप कर लेते हैं और बाद में सोचते हैं कि सर अब मेरे को पीसीएम परस्यू करनी है। तो आप लोगों के लिए ही बेटा ये सर्कुलर है। इस सर्कुलर में क्या लिखा गया है? इस सर्कुलर में यही लिखा गया है जैसे पहले भी हुआ था ये एक बारी कि बेसिक मैथमेटिक्स वाले भी पीसीएम ऑप्ट कर सकते हैं। जो ये 041 कोर्स लिखा हुआ है ना, ये पीसीएम का कोर्स है, ठीक है। तो पहले बेसिक मैथमेटिक्स वाले बेटा अप्लाइड मैथमेटिक्स लेते थे, लेकिन इस बार दोबारा से रिलैक्सेशन दिया गया है। This rule has again been relaxed by CBSE for the session 2023-2024 only. ध्यान रखना इसी बैच वाले के लिए, बच्चों के लिए है। Who offered mathematics basics are also allowed to offer mathematics 041 in class 11th. तो एक बहुत बड़ी अपडेट cbse की साइड से आई है। अगर आपने बेसिक मैथमेटिक्स लिया था लेकिन आपको अब मैथ्स में इंटरेस्ट है और आप पीसीएम परस्यू करना चाहते हो तो बेटा आपको हरी झंडी मिल चुकी है। लेकिन एक और पॉइंट लिखा गया है कि बिफोर परमिटिंग दिस, स्कूल वाले एक एप्टीट्यूड टेस्ट कंडक्ट करा सकते हैं जहां पे वो चेक कर लेंगे कि यार आप पीसीएम के लिए आपका जो एप्टीट्यूड है और जो एबिलिटी है वो है भी या नहीं। वो स्कूल लेवल पे डिपेंड करता है। कुछ स्कूल वाले इसको कंडक्ट करवाएंगे, शायद कुछ स्कूल वाले आपको ऐसे ही पीसीएम ऑप्ट करने का मौका दे देंगे। तो this was it from my side. Hope this session is useful to you. Bye bye guys, take care.